अभी तक मैंने आप लोगों बार्य पत्प पहाए थे जो अध्यासिकों पाद्यारियुट जी की पहुंदू दिखा तो उसके बार्य पत्प मैंने अब तक अध्यान करा चुका है अब तिरहाँ पत्प दिखेंगे जिए आप लोग साची ढाला सकलवकू है दिब्य सवंदरे साली सत्पुस्पों सी सुर्वी उसकी प्राड़सम पोशिका है दोनों कंदे विसववर्षे हैं बड़े ही सजीले लंबी पाहें कलब करसी सक्ति की पेटिका है यहां पर रादिका पवन से कहती है कि ही पवन जैसे तुम सिक्ष्ट के पास पहुचोगी उनका दिब्य और अलोकिक सरीर को जो दोखेऊगी तो तुम्हें ऐसा लगेगा जैसे उनका पुड़ा संसीर शरीर ही किस साचे में डाला गया है हे पवन तुम जैसे इस सिक्ष्ट के पास पहुचेगी उनके दिब्य और अलोकिक संदरसाली सरीर को जब तुम देखोगी तो तुम्हें ऐसा लगेगा उनका जो पुरस संपूर सरीर है किसी साचे में डाला हुआ है सत्पूस्पों सी सुर्भी उसकी प्राडों की संपूस्का सैक्रों फूलों का जो सुगंध है उसके सरीर से निकलता हुआ दिखलाई देगा सैक्रों फूलों की जो महक है उनके सरीर से निकलता हुआ दिखलाई देगा जो की उनके प्राडों की पोशल करने वाली भी हैं दोनों कंदे उस सब वर्ष से बड़े ही सजीले यहां पर आदिका करती है कि हे पवन जो उनके दोनों कंदे हैं वह बैल के कंदों के समान बड़े ही सुन्दर हैं हैं यह पवन जो सिखिष्ट के दोनों कंदे हैं वह वैल के कंदों के समान बहुत ही सुन्दर हैं लंबी बाहें कलब करसी सक्ति की पीटिका हैं और उनकी जो लंबी भुजाए हैं वह हाती के सुड के समान लंबी और सक्तियों से भरी हुई हैं उनकी जो लंबी भुजाएं हैं वा हाती के सुड के समान काफी लंबी हैं और सक्तियों से भरी हुई हैं इस बाद दखेगा आप लो ही राधिक पाउन जैसे राधिका पाउन से करती है कि ही पाउन जैसे ही तुम सीच के पास पहुचोगी उनका दिव्य और लौकिक और संदर साली जब सरी को तुम देखोगी तुम्हें ऐसा लगेगा जैसे उनका पुरा सरीर ही कि साचे में ढाला गया है और उनके सरी से सैक्रों फूलों की खुस्बू आते भी दिखलाई देंगी और यह जो खुस्बू है वो उनके प्राडों का पोशल करने वाली भी हैं उनकी जो दोनों कंदे हैं वो बैल के कंदों के समान काफी सुन्दर हैं और उनकी जो लंबी भुजाये हैं वो हाती के सुर के समान काफी लंबी और सक्तियों से भरी हुई हैं वहातिक किसुड के समन काफी लंबी और सक्तियों से भरी हुई हैं आगे दखीगा राजाओं सा सिर पर लगा दिब्य अपीर होगा राजाओं सा सिर पर लगा दिब्य अपीर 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 पगड़ी होता है अलाओकी पगड़िया मुकोट खेपवन जैसे ही सिकिस्ट के पास पहुचोगी तुम दिखोगी कि सिकिस्ट ने भी अन्य राजाओं की भाती अपने सिर के उपर एक अलाओकी मुकोट को धालग कर रखा है ये पोवन जैसे तुमके पास पहुचोगी तो देखोगी सिखिष्णे भी अने राजाओं के बाती अपने माते पर अपने सिर पर एक अलोकिक मुकुट को धालक की हुए हैं उनके दोनों कानों में जो सुने के कुंडल हैं उनकी सुन्दर्ता को और भराते वी मालूम होंगी नाना रतन क्लित भुज में मन्जू केर होंगे अनेको रतनों सजडित भुजाओं में उन्होंने बाजू बंद को पाना होगा अनेको रतनों से जडित भुजाओं में उन्होंने मन्जू केर मतलब अनेको रतनों से युक्त उन्होंने बुजाओं में बाजू बंद को पाना होगा मूती माला लशित उनका कंबू सा कंट होगा अब मूतीयों के माला से युक्त जो उनका गर्दन है वह तुम्हें कंबू सा कंट मतलब संक के समान दिखलाई देगा मूतीयों के माला से युक्त जो उनका गर्दन है वह संक के समान सुन्दर दिखलाई देगा यहां पर दकी एक बार यहां परादिका पाउन से करती हैं कि ही पाउन जैसी तिम्होंन के पास पहुचोगी देखोगी कि उन्होंने भी अन्य राजाओं की भाती अपने मात्सिर पर एक अलाओ की कुमकुट को धार किये हैं और उनके दुने कानों में चो सोनी के कुंडल हैं को उनकी सम्दरता को आरुदेका बढाते होंगी और उन्होंने अनिको रत्नों से युक्त जो बुजाओं में अपने बुजाओं में अनिको रत्नों से जलित बाजू बंद को पहना होगा और मोतियों की माला से युक्त जो उनका गर्दन है वो तमें संग की सम्मान सुन्दर दिखलाई देगा आगे दिखेगा तेरी में है न यह गुण जो तु ब्याथाए सुनाए ब्यापारों को प्रकर्मती और युक्तियों से चलाना बैठी जो हो निस सधन में में किसी कांती वाले तो चित्रों को इस भवन को ध्यान से देख जाना यहां पर राधि का पावन से कहती है कि हे पावन तुम्हारे अंदर यह गुण नहीं है कि तुम मेरे सारे दुखों को जाकर कि सिक्ष्टे बता सको हे पावन तुम्हारे अंदर यह सारे गुण नहीं है कि जाकर के तुम मेरे सारे दुखों को स्रिक्रिष्ट को बता सको इसलिए ब्यापारों के प्रखर्वति और युक्णियों को चलना तुम ब्यापारियों के बाती अपने तिवर बुद्धी और युक्णियों का प्रयोग करना इसलिए हे पवन तुम व्यापारियों के बाती अपनी तुब्र वुद्धी और युक्णियों के द्वारा मेरे दुखों को बताने की कोशिद करना बैठे जो हुनी सजन में में किसी कांती वाले हे पवन बादल के समान चमक को रखने वाले सिक्ष्ट जी गर अपने घर में बैठे हो तो चित्रों को इस भवन को ध्यांस अरुस भवन में कोई चित्र हो तो उन चित्रों के माध्यम जहीं तुम मेरे सारे दिखों को उनके पास प्रगट करने की कोशिद से करना जब एक बाद हे पवन तुम्हारे अंदर ये सारी गुर नहीं है कि तुम मेरे सारे दिखों को श्रिकिष्ट से बता सको हेपवण तमारे अंदर ये गुर नहीं है कि मेरे सारे दुखों को सिक्ष्रश्य सुटु म बता सको इसलिए प्यापार्यू के समान अपने तिवर भुद्व काप्रे करके कोई ने कोई युक्ति चला करके मेरे दुखों को उनके सामने पर करने की कोशी से करना ये पहुन बादल के समान तीज से युक्त स्रिकिष्ण जी गर अपने भवन में बैटे हो गर उस भवन में कोई भी चित्र हो तो उन चित्रों के माध्यम से ही तुम मेरे सारे दुखों को उनके सामने बताने की कोशिस करना जरागे दखीगा जो चित्रों में विरह विधुरा का मिले चित्र कोई तो जाके निकट उसको भाव से युँ हिलाना पियारे होके चकित जिससे चित्र की और देखे आसा है यो सुरती उनको हो सकेगी हमारी जो चित्रों में यहाँ परादिका पहुंच से कती है कि जिस भवन बैटे हो उस भवन में गर कोई चित रहो और उन चित्रों में विरा से ब्याकूल किसी इस्तिकाचित तुम्हें दिखलाई दे कि जिस भवन बैटे हो उस भवन में कोई चित्र हो और उन चित्रों में विरा से ब्याकूल किसी इस्तिकाचित अगर तुम्हें दिखलाई दे तो जाके निकट उसके भाव से उना तो उसके निकट जाकर के हे पवन तुम धीरी-धीरे उसे हिलाना अब प्यारे होकर चित्र जिससे चित्र को और देखें जब तुम धीरे-धीरे उस चित्र को हिलाओगी तो हमारे प्यारे पेतम से किस जो हैं वह आश्चर चिकितों करके उस चित्र की और देखने लगेंगे तुम धीले धीले करे चितर के लाओगी तो मेरे पेतम सिक्ष जो है वो आश्चर चकित होगरके उस चितर की ओर देखने लगेंगे आसा है यो सूरती उनको हो सकेगी हमें इस बात की आसा है जब और चितर को देखेंगे तो उन्हें हमारी भी याद आ जाएगी उन्हें यहाद आ जाएगी इसी चित्र के बारती रादिका भी मेरे बिढ़ा में ब्याक को लोकर के कहीं पर पड़ी होगी इस बास की आसा है कि जब वो चित्र को दिखेंगे तो उन्हें हमारी याद जरूर आएगी उन्हें यह याद आएगी कि चित्र के भाती रादिका जो है वह भी मेरे विरह में ब्याकुलो करकर कहीं एक जगह पर पड़ी होगी फिजवद केगा यहाँ पर आदिका पवन से कहती हैं कि है पवन मेरे प्रितम जिस भावन में बैटे हो उस भावन में अगर विरह से व्याकुल किसी इस्तिका चित्र अगर दिखिलाई दे तो हो भावन तुम धीरी धीरी उस चित्र के पास जा करके धीरी धीरी उसे हिलाने लगना और जैसे ही तुम इस चित्र को हिलाओगी तो मेरे पेतम आज चित्र की तो करके उस चित्र की ओर देखने लगेंगे जब देखेंगे तो मुझे इस बात की आसा है कि उन्हें इस चित्र के मादम से उन्हें हमारी भी याद आजाए जब उन्हें हमारी याद आएगी तो वह सुचेंगे कि इसी चित्र के भाती यादिका भी वह भी मेरे बिरह में व्याकूल हो करके कहीं ये जगर पर पड़ी होगी नेक्ट देखेगा जो कोई भी इस सदन में चित्र उध्यान का हो और हो प्राडी विपुल उसमें घूमते बावले से तो जाके सन्निकट उसके और हिला के उसे भी देवात्मा को सुर्ती ब्रच की व्याकूलों का कराना यहां पर प्रादी का पवन से कहती है कि हे पवन मेरी पेतम जिस भवन में बैटे हो उस भवन में अगर कोई बाग बगिचे का चित्र तुमें दिखलाए दे बाग या बगिचे का को चित्र दिखलाए दे और उस चित्र के जो प्राड़ी हैं वो पागलों की भाती इधर से उधर घूमते हुए दिखलाई दे घ्रकी और हो प्राड़ी उसमें घूमते बावले से और उसके जो चित्र के जो प्राड़ी हैं वो पागलों की भाती इधर से उधर घूमते हुए मालूम हों तो जाकिस तो धिरी धिरी उसके पास जा करके उसे हिला करके देवात्मा को सूर्ति ब्रच के ब्याकुलों कराना तो हमारे पेटम सिखिष्ट को ब्रच के ब्याकुलों की याद दिलाने की कोशिशन करना थाथ जैसे तो मुझ्चित्र को ब्रच के ब्याकुलों की याद दिलाने की कोश परादिका पहुंच से करती है कि हे पवन मेरे पेतम सी कृष्ण है जिस भवन में बैटे हूं उस भवन में और कोई उध्यान का चित्र हो बागबिच्चे का चित्र हो और चित्र के जो पाड़ी हैं वो पागलों की भादी कर एक अस्थान से दूसरी अस्थान तक घूमते तो उस चित्र के पास जागर के उस चित्र को भी तुम धीरे देरे हिलाने लगना जैसे ही तुम उस चित्र के इलाओगी तो हमारे पीतम सी किस्ट को हम सभी प्याकुल ब्रजवासियों की याद आ जाएगी उन्हें यह याद आ जाएगा कि इसी प्राड़ियों की बाती ही जो ब्रच के लोग हैं वह भी मेरी वियोग में ब्याकुल दुख्यों करके एक अस्थान से दूसरी अस्थान तक ऐसे ही घूमते होंगे अगरा देखेगा कोई प्यारा कुस्म कुमला गेह में जो पड़ा हो तो प्यारे के चलड़ पर लाट डाल देना उसी को यो दिना ए पौन बतला फूल सी एक बाला मलाना हो कमल पक को चुमना चाहती है यहाँ परादिका पवन से कहती है कि हे पवन जिस भवन में मेरे पेतम से किस्ट बैटे होंगे उस भवन में कोई सुन्दर सा फूल अगर मुर्जा करके उस भवन में पड़ा वाद के लाई दे पवन मेरे पेतम जिस भवन में बैटे हों उस भवन में कोई सुन्दर सा फूल गर मुर्जा करके कहीं पड़ा हुआ दिखलाई दे तो उसे लह जा करके तो प्यारेक की चरपः डाल देना उसे को उनकी पैरेवन और डाल करके उन्हें यहाज अतला देना की इसी फूल की भाती एक रादिका भी जो है एक रादिका जो है वह मलाना हो क कमलपक को चुम आ जाती हो आपके ब्योग में व्याकफुल हो करके दुख्यों करके मलीन मुकवली हो करके आपके कमलवत चलों को चुमना चाहती है इस बहुत देखेगा ही पवन मेरी पितम सिकेशन जिस भवन में बैटे हों उस भवन में कोई फूल गर मुर्जाया हुआ हो पड़ावा दिखलाई दी तो उसे ही ले जाक उड़ा करके सिकेश के चलों पर डाल देना और डाल करके उन्हें यह बतला देना कि इसी फूल की भात ही रादिका भी मलिन मुखवाली हो करके दुख्य वस्ता में हो करके आपके कमलवत चलों को चुमना चाहती है आपकी कमलवा चलों को चूमना चाहती है ध्यानेंगे आज के लिए इतना ही है कल इस पूरे पार्ट को समाप्त कर दिया जाएगा इसलिए आजी फाई अब कल आप लोगों को बताई जाएंगी